So friends, recently इससे पहले एक वीडियो मैंने आप पे कवर किया था regarding MPNHM Staff Nurse और MPNHM A&M की पोस्ट के लिए एक कम्बाइन जानकारी मैंने आप लोगों को यहाँ पे प्रवाइड कराई थी और बताया था कि MP Online के पोर्टल पे Staff Nurse और A&M वाले candidates के लिए एक information recently यहाँ पे जोड़ी गई और Rescheduling को लेकर यह जानकारी थी Staff Nurse और A&M को लेकर और इसमें जो है Notices आप लोगों को यहाँ पे प्रवाइड यहाँ पे कराई गए थे और Notices में दोस्तों जो है पुराने Notices की जानकारी उसमें आपको यहाँ पे दी गई थी और ऐसा यहाँ पे लग रहा था कि Staff Nurse और A& Notices के तोर पे आप दी जा सकती है तो यह जानकारी इससे पहले मैंने आपे cover की थी अब दोस्तों आप देखिए इसमें जो है Information आप और यहाँ पे Add करूँगा जो Rescheduling का जो यहाँ पे Information Staff Nurse की और A&M के Post के लिए अभी हाली में यहाँ पे जो Add हुई इसका मतलब जो है आप लोगों के लिए क्या रहेगा तो देखिए Rescheduling में कुछ जानकारी इसमें आप पर Add की गई सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पर यह Notice open करके आपको यहाँ पर दिखाता हूँ तो देखिए यह Notice है और इसमें दोस्तों देखिए कुछ चीज़ें यहाँ पर Update की गई है देखिए आप लोगों का एक्जाम है 31 अगस्त को हुआ स्टाफ नर्स की पोस्ट के लिए और Admit Card आपके 25 अगस्त को जारी कर दिये गए थे अब दोस्तों जो है इसमें जो Information जो Reschedule की गई तो वो देखिए यहाँ पर क्या है 15 सितंबर से 17 सितंबर तो यह जो है आपकी Answer की जो है यह Date आप लोगों को यहाँ पर Reschedule यहाँ पर की गई चूकि यहाँ पर कोई भी Information Reschedule को लेकर यहाँ पर नहीं लिखी Reschedule Word यहाँ पर किसी भी तरीके से यहाँ पर नहीं लिखा गया इस वज़े से सबी को यहाँ पर लग रहा था 15 सितमबर से 17 सितमबर यहां पे कर दिया गया, तो कोई exam में यहाँ पे change रही है, कोई exam यहाँ पे cancel यहाँ पे नहीं होगा, और देखीए, यह notice तो यहाँ पे बना दिया गया, लेकिन notice में यह कोई भी information यहाँ पे नहीं लेखे गई, कि इसको reschedule यहाँ पे किया जा रहा है, means वर्ड ही यहाँ पर स्सत्माल यहाँ पर नहीं होता हैं तो बिल्कुल यह चीछ पर लकोगोमने किए खα 맞춰 केंसल यहां पर नहीं होगा और दोवारा से कोई भी डीट यहाँ पर नहीं हाँ रहे हैंगी सिर्फ जो आपकी आंसर्प 15 सी डाउलोड करने की सिर्फ इसमें आप पे चेंज यहाँ पे किया जा रहा यह स्टाफ नर्स के बारे में जानकारी थी वापस से मैं पोर्टल के ओर आ चुका हूँ और स्वेम तो सेम इनफॉर्मेशन यहाँ पे ही आप लोगों को जो है एनम की भी इसमें आपे दी गई तो देखिए यह एनिम की जानकारी है यह इसकी भी डेट्स जो है आपको आप के बताए गई के आंसर की जारी हुई थी तो इसमें भी जो है यह रिष्यडिूल इन डेट्स को यहाँ पे कर दिया गया अब दोस्तों इसमें आपकोई यहां पर क्या कर सकता है कि notice बनाने वाले ऐसे ही है उपर यहां पर कुछ अलग information देते हैं और notice में जो है अलग information यहां पर देते हैं तो काफी चीज़ें आपकी यहां पर clear यहां पर हो गई होगी और सभी जितने भी candidates हैं जिनको यहां पर लग रहा था और मुझे भी लग रहा था कि exam यहां पर cancel होगा तो exam cancel नहीं होगा और नया परिक्षा आप लोगों की नहीं ली जाएंगे कोई भी dates यहां पर नहीं जारी होगी और नहीं जो है यहाँ पे कोई नया notice यहाँ पे जारी होगा और rescheduling का मतलब यहाँ पे क्या है यह इन लोग ने आपे mention ही नहीं किया सिर्फ यहाँ पे लिख दिया reschedule for staff nurse लिखना चाहिए था reschedule for answer की dates for staff nurse तो इस तरीके से यहाँ पे लिखना चाहिए था तो यह जानकारी जो है लोग ने आपे प्रवाइड यहाँ पे नहीं करा ही लेकिन हमें यहाँ पे यह चीज़े यहाँ पे समझ में आ गई और मैंने आपको यह जानकारी यहाँ पे दे दी तो जो भी जानकारी थी मैंने इसमें आपे cover की और अपडेट आप लेगों को प्रवाइड करा है जानकारी पसंद आई तो लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना कोई भी इनफॉर्मेशन आपसे आगे ना चूटे तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में थैंक्यू सो मच